सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। और आज काफ़ी दिनों के बाद मैं आपके साथ में एक वीडियो शेयर कर रही हूँ। वीडियो शेयर करने का मुख्य कारण ये है कि मेरा दिल भी थोड़ा बदल जाएगा, आपके साथ में बात भी हो जाएगी। और आप में से बहुत सारे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा चिंतित हैं मेरे स्वास्थ्य को लेकर के। तो मैं रिकवर कर रही हूँ, ईश्वर ने चाहा तो जल्दी आप सबके साथ में अच्छे अच्छे वीडियो शेयर करूँगी। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ कुछ ऐसे पौधे जो आप कटिंग से लगा सकते हैं कहीं पर भी कभी भी। इसके लिए कोई मौसम देखने की ज़रूरत नहीं है, कभी भी इन पौधों की आप कटिंग लगा सकते हैं। और इस टाइम लॉकडाउन है, सिचुएशन भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो बेहतर है कि बागवानी में थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया जाए तो मन भी अच्छा रहता है, दिमाग में भी शांति बनी रहती है। टीवी कम से कम देखा जाए तो अच्छा है। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन-कौन से पौधे हैं मैं बताती हूँ। सबसे पहले मैं बात करूँगी लकी प्लांट, जेट प्लांट की। तो जेट प्लांट जो है वो बहुत ही कम देखभाल वाला पौधा है। आप एक बार इसको लगा दीजिए, कटिंग से छोटी सी छोटी कटिंग भी इसकी चल जाती है। पत्ती से भी अगर आप इसकी कट, लगाएंगे कटिंग, मतलब पत्ती भी लगा देंगे तभी भी ये ग्रो हो जाएगा। और आप देखिए मेरे पास कितने सारे जेट प्लांट हैं, ये सब मैंने इसी तरीके से तैयार किए हैं। दूसरे नंबर पे आता है ये टर्टल वाइन। टर्टल वाइन भी एक ऐसी बेल है जो कभी ख़त्म नहीं होती है। सर्दी में ये मुरझा ज़रूर जाती है, लेकिन आपकी ये जो बेल है ना, इसकी छोटी छोटी सी कटिंग भी अगर आप लगा देंगे ना तो ये बहुत अच्छे से चलती है और गर्मियों में तो ये बहुत खूबसूरत भी लगती है। तो टर्टल वाइन को अगर आपके आसपास कहीं मिल जाए तो लगा लीजिए, नहीं तो आपको लोकल नर्सरी से भी मिल जाती है, तो आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। और ये देखिए दूसरे गमले में मैंने रख दी थी, थोड़ी सी कटिंग थी मेरे पास तो मैंने रख दी थी, सोचा था दूसरे किसी गमले में लगाऊंगी और पाँच छः दिन में देखा तो इसमें जड़ पकड़ ली और ये अच्छे से होने लगी है। तीसरे नंबर पर मैं बात करूंगी ये स्पाइडर प्लांट की। तो स्पाइडर प्लांट को भी बहुत ही आसानी से आप लगा सकते हैं। मैं बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ, और रनर्स जो आते हैं ना उससे आप लगा सकते हैं, और थोड़ी सी इसको जड़ सहित ले लीजिए तो आ जाएगा। थोड़े से रनर्स को पानी में डाल दीजिए तभी भी आपका ये अच्छे से ग्रो हो जाएगा। तो ये वाला जो पौधा है ये मेरा ऐसे ही उगाया गया है क्योंकि इसका जो मेन पौधा है वो दूसरे साइड में रखा है। स्वास्थ्य थोड़ा ठीक नहीं है जिसकी वजह से मैं उठा नहीं पा रही हूँ, आपके साथ में ऐसे ही दिखा रही हूँ कि ये धूप की वजह से पौधे थोड़े से ख़राब से हो रहे हैं। जल्दी ठीक हो जाऊँगी तो फिर इन पौधों को भी बहुत सारे काम की देखभाल की ज़रूरत है। करूँगी जल्दी। इसके बाद में मैं बात करूँगी वॉन्डरिंग ज्यू की। तो वॉन्डरिंग ज्यू जो है वो बहुत ही सुंदर पत्तियों वाला पौधा है। ये देखिए मैंने इसको पानी में भी ग्रो किया हुआ है और इसके अंदर ना रूट्स बननी शुरू हो गई हैं। तो कुछ दिनों के बाद में मैं इसको मिट्टी में ट्रांसफ़र कर दूँगी। तो पानी में भी ग्रो हो जाता है और मिट्टी में भी ग्रो हो जाता है। मैंने पानी में भी लगाया है और ये देखिए, ये मैंने कटिंग मिट्टी में लगाई थी। ये शेड लविंग प्लांट है, इसलिए मैंने इसको शेड में रखा हुआ है अपनी टेबल के नीचे। यहाँ पर धूप तो नहीं आती, पर हाँ इसको ह्यूमिडिटी वाला मौसम मिल जाता है। पानी का ध्यान रखना है, गर्मी में ज़्यादा है तो पौधों को जितना ज़्यादा स्प्रे करेंगे उतने अच्छे और हरे भरे पौधे आपके रहेंगे। तो वंडरिंग ज्यू भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। इसके बाद मैं बात करूँगी मनी प्लांट की। तो मनी प्लांट तो एक ऐसी कॉमन सी बेल है जो हर किसी के घर में मिल जाती है। तो इस पौधे को आप कटिंग से लगा लीजिए, पानी में डाल के लगा लीजिए, मिट्टी में लगा लीजिए, चल जाता है। मेरा ये बहुत ज़्यादा धूप की वजह से ये देखिए ख़राब हो रहा है, तो जल्दी ठीक करूँगी इसको भी। ये कुछ ऐसा लग रहा है। बाकी मनी प्लांट को बहुत ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है। मनी प्लांट को भी हम कटिंग से लगा सकते हैं। इसके बाद में अगले नंबर पर आया पोर्चुलका या मूस रोज़ नाइन टू फाइव, बहुत सारे नामों से हम इस पौधे को जानते हैं। तो इसको भी आप कटिंग से आसानी से लगा सकते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, बस पानी डालो और धूप में रखो। बाकी सारी कटिंग को लगाने के बाद में हमें रखना है, क्योंकि आजकल गर्मी ज़्यादा है तो रखना है शेड में। लेकिन ये पोर्चुलका मूस रोज़ जो पौधा है, इसको आप कटिंग से लगाइए और धूप में रख दीजिए, अच्छे से चलता रहेगा। बस ध्यान ये रखना है इसका पानी ना सूखे। अगले नंबर पे बात करूँगी कोलियस की। तो कोलियस भी कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है और कोलियस जो है बहुत सारे रंगों में मिलता है, बहुत सारे वैरायटी है, बहुत खूबसूरत पौधे है ये। इसको शेड में रखना है। कटिंग लगाइए, पोरस मिट्टी बनाइए अच्छी सी और लगा करके ये छोड़ दीजिए, चल जाता है अच्छे से। इसके बाद में मैं बात करूँगी पर्पल हार्ट प्लांट की। तो पर्पल हार्ट प्लांट मेरे पास भी बहुत ढेर सारा हो गया है। मैंने थोड़ी सी कटिंग से ही लगाया था।
और बहुत अच्छा पौधा है, बिल्कुल भी डिमांड नहीं करता है। पर्पल कलर के छोटे छोटे से फूल आते हैं इसमें, बहुत ही खूबसूरत लगता है गर्मियों में लगाया हुआ। तो कटिंग से इसको लगा लीजिए, कभी भी लगा लीजिए, कैसे भी लगा लीजिए, सब चल जाता है। इसके बाद मैं बात करूँगी एक इंग्लिश आईवी वाई प्लांट की। ये पौधा ऐसा पौधा है कि आप एक बार लगा लेंगे ना तो ये आपका कभी ख़त्म नहीं होता है। हाँ, सूख जाएगा, मुरझा जाएगा, लेकिन आपका पौधा चलता रहेगा। तो ये भी लगा सकते हैं आप कटिंग से। इसके बाद में आता है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट भी सेम पत्ती से भी लगा सकते हैं, जैसे मर्जी लगा लीजिए, अच्छे से चल जाता है। तो आशा करती हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अपने और अपनी फैमिली का ध्यान रखें। मैं जल्दी मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।